पॉलिस पर सहसन हमें नहीं दिला रही है। वो लोग घूस ले ली हैं, उन्हें पपड़े तो जरूर हैं, लेकिन उन्हें मारा नहीं गया है। हम लोगों को दिखा दिया गया है कि पैर पे गोली मारी गई है। लेकिन इंसाफ हमारे साथ नहीं हो रहा है। पुलिस पर सहसन हमारे साथ बहुत अन्याय कर रही है हमें इंसा अपने दिला रही है तो बहराइच इंसा में मारे गैड राम गोपाल मिश्रा की पत्नी पुलिस पर गंभीर आरूप लगा रही है कि पुलिस उनके साथ अन्याय कर रही है राम गोपाल की पत्नी पुलिस पर पतनी पर इतने गंभीर आरोप क्यों लगा रही हैं वह आपको त Classic लेकिन उसके पहले देख वीडियो जो रावकर मिछ्रा के पत्नी ने कह दी बड़ी बात। पुलिस आरूपी को बचाने की कोशिश कर रही है, आरूप लगाती कि अब तक पुलिस को जिस तरह से कारणवाई करनी चाहिए थी, पुलिस नहीं की, तरसल गुरुवान को बहराइश इंसा मामने में पुलिस एंकाउंटर करती है, इसमें दो आरूपी के पैर भी बोली करता है, जबकि दूसरे आरूपी का नाम ताली, पुलिस ने मुढबेड के बाद पांच आरूपियों के गरफ्तार करने का दावा भी किया, यह एंकाउंटर गुरुवात दो पहर सबा दो बजे बहराइश के नानपारा शेत्र में हुआ, जहां से नेपाल के सीमा सर्थ 15 क किलोमीटर दूर है, कहा जाता है कि आरूपी नेपाल भागनी की फिराक में थे, वो इस इंकाउंटर के बाद विरोधी भी हमला वर हो गया, कॉंगर से लेकर सपा तक सवाल उठाते हैं, आपको बता दी कि बहराइश में हुई संपरदायक हिंसा में मारी गये, राम गोपा का परिवार बार बार खून का बतला खून की मांग करता रहा, और अब जब एनकाउंटर में इन आरूपियों के पैर भी गोली लगी है, तो इसी को लेकर राम गोपाल की पत्नी सवाल उठा रही है, आपको बता दी कि 13 अक्टूबर की शाम दुरगा प्रद्मा विसरजन क के लिए जुलूस के दौरान बवाल हो गया था, जब इजुलूस महराज किन बाजार में समधाई विशिश के महले से गुजरा, तो नारी बाजी और डीजे बजानी को लेकर दो पक्षों में बहले कहा सुनी हुई, और देखते ही देखते ही ये कहा सुनी बवाल में तब हो गई, आरोफे किस दौरान छट से पत्थर फेकी गए, जिससे विसरजन में भगदल मच गई, इस बीच गोली बारी भी हुई, जिसमें राम गोपाल गंधी रूप से घायल हो गया, उसे बहराइच मिटकित कॉलेज राय गया, जहां उसने दम तोड़ दिया, राम गोप